शंख है और कमंडल है। ये शंख बताया जाता है कि तुलसीदास जी का था और ये कमंडल जो है वो उनके गुरु का नरहरिदास जी का था।
यहाँ पर तुलसीदास जी की हस्तलिखित उनकी जीवनी भी थी जो यहाँ से मतलब चोरी हो गई। और कुछ रामचरितमानस के यहाँ से पन्ने भी अयोध्या कांड के मतलब पूरा कांड ही चोरी हो गया। जैसे उन्होंने गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा कि दुल्हन लई गे लक्ष्य निवासा नृप समाज सब भय उदासा। ये दुल्हन दुल्हा का कहाँ का शब्द है? आपके यहाँ का शब्द है।
हाँ, हमारे यहाँ का।
हाँ, और तुलसीदास जी ने फिर लिखा तदपि कही गुरु बारह बारह और समुझ परी कछु कछुमति अनुसारा। ये सब आपके यहाँ की गोंडा की भाषा है, अवध प्रांत की भाषा है। और तुलसीदास जी रामचरितमानस में फिर बांदा क्यों नहीं दर्शाया? कहीं अगर बांदा का उल्लेख एक चित्रकूट का तो आता है, वो भी राम के प्रसंग में आता है।
तुलसीदास जी की जन्मस्थली जहां पर दावा किया जाता है कि जो राजापुर में उनकी जन्मस्थली थी, वहां से लगभग पांच किलोमीटर दूर हम अब उस जगह पर खड़े हैं जहां पर तुलसीदास गोस्वामी जी के गुरु नरहरिदास जी का ये आश्रम है। यहीं पर तुलसीदास जी ने शिक्षा दीक्षा ग्रहण की थी अपने गुरु से। और आज हम आपको वो चीज दिखाने जा रहे हैं जो चीज आपने आज से पहले टीवी पर कभी नहीं देखी होंगी, ना किसी प्लेटफॉर्म पर देखा होगा, ना सोशल मीडिया पर देखा होगा। ये वो लिपि है जो उनके द्वारा हस्तलिखित लिपि है। रामचरितमानस की कुछ चौपाइयां हैं, उसके ये कुछ कागज हैं, ये यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा ये शंख है और कमंडल है। ये शंख बताया जाता है कि तुलसीदास जी का था और ये कमंडल जो है वो उनके गुरु का नरहरिदास जी का था। ये चीजें मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि ये वो महत्वपूर्ण चीजें हैं जिनको तत्कालीन डीएम जब वहां पर थे तो उन्होंने इसको यहाँ संरक्षित कराया था। ये राम रामचरितमानस की वो चौपाइयां हैं जो हस्तलिखित खुद Goswami Tulsidas जी ने अपने हाथ से लिखी थी। ये वो पन्ने हैं, अब इन पन्नों को क्या कहा जाता है ये तो मैं नहीं बता पाऊंगा आपको, लेकिन ये पन्ने अपने आप में इस बात की गवाही हैं कि कहीं ना कहीं जो दावा किया जाता है कि तुलसीदास जी का जो जन्म हुआ था राजापुर में, वो उन दावों को सच साबित करता हुआ दिखाई दे रहा है। हमारे साथ यहाँ पर इस जो आश्रम के संरक्षक हैं उनसे बात करेंगे, जो यहाँ आप यहाँ की देख रेख आप करते हैं।
जी जी जी।
थोड़ा नाम बताइएगा पहले तो आप।
हमारा नाम सूर्यमणि तिवारी है और हाँ हाँ हाँ, हम यहाँ के पुजारी हैं और यहाँ जो महंत हैं इस समय उनका भी तुलसीदास जी नाम है, वो बाल ब्रह्मचारी हैं, अभी भी शादी नहीं की है।
जी। और आप यहाँ देख रेख करते हैं? ये थोड़ा सा हमको इसके बारे में बताइएगा, इधर दिखाइएगा आप हमको थोड़ा सा, ये जो हस्तलिखित ये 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 थोड़ा हाथ में उठाइएगा जरा, बताइएगा कि ये क्या है, कितने साल पुराना है ये लगभग?
ये लगभग पाँच सौ वर्ष पुराना ये है, ये गोस्वामी तुलसीदास जी के हाथ की हाथ की लिखी हुई है, जो उन्होंने अपने हाथ से लिखा था।
तुलसीदास जी ने स्वयं इसको अपने हाथ से
जी जी, अपने हाथ से लिखा था। गुरु जी उनको कथा सुनाते थे, उसी आधार पर गोस्वामी तुलसीदास जी राम रामचरितमानस की रचना करते थे।
माना जाए कि लगभग 500 साल पुराना।
हाँ हाँ, लगभग 500 वर्ष पुराना है ये। इन्होंने तो दर्शाया ही है कि मैं पुण्य निज गुरु सुनी कथा सो सोकर खेत समझी नहीं तस बाल पंत रहो। Goswami Tulsidas जी ने तो रामचरितमानस में वो वर्णित बता ही दिया है, त्रिविध ताप त्रासक त्रिमुहानी, कि तीन जन्मों को के पापों को नष्ट करने वाली ये त्रिमुहानी जो अभी इस समय कल्पवास चल रहा है, ये 25 जनवरी को मेला भी होगा।
जी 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 जी।
तो और तुलसीदास जी की जन्मभूमि यहाँ से 5 किलोमीटर राजापुर पड़ता है, बस तुलसीदास जी की जन्मभूमि है।
अच्छा, ये जो शंख हमने देखा, आपने दिखाया, ये कमंडल है, ये इसके बारे में जरा बताइएगा हमको।
ये ये गो, गोस्वामी ये तुलसीदास जी के हाथ का कमंडल है जो उन्होंने जो उनके गुरु जी गुरु नरहरदास जी ने दिया था।
अच्छा,
और जो ये शंख जो है ये गौमुखी शंख है, ये उनके गुरु जी के गुरु नरहरदास जी के हाथ का है।
ये भी माना जाए कि उतना ही पुराना लग
जी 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 जी, उतना ही पुराना ये कमंडल और शंख भी।
अच्छा, लगभग कितनी प्रतियां इसकी यहाँ पर आपके पास होंगी या कुछ इसमें से गायब दी हुई, क्या क्या था?
इसमें जैसे अब लगभग लगभग मतलब बहुत कम पृष्ठें बची हैं, ये धीरे धीरे सब गलते चले जा रहे हैं। इसके बाद में सदाकांत तिवारी जी यहाँ पर डीएम आए थे, तो उन्होंने ये इन पन्नों को कुछ रोगन वोगन लगवा करके, कागज लगवा करके सुरक्षित कराया था।
संरक्षित कराया था उन्होंने।
जी जी जी।
ये कब आए थे कुछ बता सकते हैं आप? लगभग
हाँ, ये सन सत्तानवे अट्ठानवे की बात है।
सत्तानवे अट्ठानवे, तब से उन्होंने यहीं पर इसको संरक्षित।
जी जी।
ये ये माना जाए तो ये हमारी ऐतिहासिक धरोहर है, जिससे हम ये मान सकते हैं जैसे कि राम रामचरितमानस का जब लिखा गया रामचरितमानस तो उन्होंने लिखा, तो ये हमारी ऐतिहासिक धरोहर है, इसको अच्छे से संरक्षित कराना चाहिए प्रशासन को।
जी जी। जी जी जी। जी जी जी।
क्या क्या लगता है आपको?
हाँ, अभी जैसे तुलसीदास जी की जो जन्मभूमि है वहां पर भी पर्यटन करता सुंदरीकरण, यहाँ तो सब लुप्त है।
जी जी जी।
और जैसे यहाँ पर मतलब जैसे तुलसीदास जी की जो जन्मभूमि है, आप अगर वहाँ गए होंगे वहाँ भी देखा होगा, जो तुलसीदास जी के पिताजी आत्माराम दुबे के नाम से अभी भी मतलब लगभग में चौदह पंद्रह एकड़ जमीन अभी आत्माराम दुबे के नाम से है अभी।
हाँ हाँ, वहाँ जानकारी हमको मिली कि उनके नाम से कुछ जमीनें हैं।
जी जी।
अच्छा, थोड़ा सा इसके बारे में आप हमको बता पाएंगे कि जैसे ये क्या लिखा है, कि क्योंकि अब ये चीज हमको आगे तो देखने को नहीं मिलेगी, आने वाली पीढ़ियां इसको देख नहीं पाएंगी, थोड़ा पढ़ के बता पाएंगे आप कि ये क्या है, क्या लिखा है?
जी जी। अब जैसे ये पढ़ने में तो मतलब जैसे पुराने अक्षर हैं, ये देखिए ये जैसे चौपाई है ये पढ़ने <laughs> जी जी जी
अब इसमें हमको तो चौपाई ही समझ में आ रहा है, लेकिन ये है रामचरितमानस की ही चौपाई,
जी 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 जी, रामचरितमानस ही है।
ये रामचरितमानस।
जैसे मतलब वो कौन आते हैं जो स, स, रिसर्च करते हैं वो भी इसको मतलब रिसर्च करके गए हैं कि मतलब ये तुलसीदास जी के जमाने की ही है।
उन्होंने ये बताया।
जी जी जी।
उसके बाद भी ये नहीं समझा गया कि इसको बस ऐसे ही यहाँ पर रख दिया जाए या फिर इसको कहीं संग्रहालय में अच्छे तरीके से सुसज्जित करके वहाँ पर संरक्षित किया जाए।
इसको दर्शन कराने के लिए भी डीएम साहब ने मना किया था कि दर्शन वैसे किसी को मत कराइएगा, अगर कोई आएगा, अगर आपके गांव का है या कोई आप परिचित का है तो आप इसको दर्शन करें, धीरे धीरे लुप्त हो जाएगा।
जी जी। मतलब ये ज्यादा अगर हम छुएंगे इसको तो ये धीरे धीरे टूट कर खत्म हो जाएगा।
हाँ तो टूट जाएगा। जी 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 जी, ये धीरे धीरे टूट कर खत्म हो जाएगा। अब ये देखे स्याही और चौपाई सब उसी तरह कागज ये सब खत्म हो रहा है।
जी जी। किस तरह का कागज है मैं भी नहीं जान पा रहा हूँ किस तरह का कागज है, कुछ है जानकारी आपको क्या?
जी जी, इसके बारे में तो नहीं जानकारी है, लेकिन कागज ही है।
मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो लोग रामचरितमानस आज पढ़ रहे हैं ये उसकी मूल प्रति है।
जी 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 जी, उसकी मूल प्रति है। जी, उसकी मूल प्रति है। और जो यहाँ पर तुलसीदास जी के हस्तलिखित उनकी जीवनी भी थी जो यहाँ से मतलब चोरी हो गई, और कुछ रामचरितमानस के यहाँ से पन्ने भी अयोध्या कांड के मतलब पूरा कांड ही चोरी हो गया था।
नहीं, ये जो, जो उनके उनकी जीवनी थी वो और अयोध्या कांड का पूरा पाठ है, कहाँ से चोरी हो गया?
जी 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 जी, यहीं से चोरी हुई थी एक बार, बस बस रामायण पर ही हमला हुआ।
जी।
रामचरितमानस वो तुलसीदास जी की जीवनी और अयोध्या कांड और एक कांड और था अयोध्या कांड और कुछ बाल कांड का ऐसे कुछ ले गए थे।
अयोध्या कांड का जैसे रामचरितमानस में से अयोध्या कांड का चोरी हो जाना, ये कब की बात हो सकती है?
जी जी हाँ जी हाँ जी जी थोड़ा जी, जैसे वो अयोध्या कांड ले गए, कुछ बाल कांड भी ले गए।
कुछ अगर
अब जैसे यह था कि जैसे तुलसीदास जी का, तुलसीदास जी की जो जन्मभूमि है उसमें विवाद चल रहा है। तुलसीदास जी की जैसे उन्होंने जो अपनी जीवनी लिखी थी उस जीवनी से सच्चाई तो और जैसे रामचरितमानस में और सब कुछ है ही है, अगर वो जीवनी आज होती तो उस जीवनी से सब कुछ कंफर्म हो जाता, तो वो जीवनी यहाँ से चुरा ले गए।
तो रा, रामचरितमानस की अयोध्या की प्रति यहाँ से चोरी हो गई, कुछ और प्रतियां भी अयोध्या कांड पूरा चोरी होगा, कुछ और प्रतियां।
जी।
लेकिन जैसे चित्रकूट में भी दावा किया जाता है कि तुलसीदास जी का जन्म की जन्मस्थली वहां भी है, तो क्या वहां की जो प्रतिलिपि है या यहाँ की जो प्रतिलिपि है, ये जो चीजें हैं क्या कुछ मैच करती हैं?
जैसे तुलसीदास जी की जन्मभूमि जो है, मतलब कोई कहीं भी कह सकता है।
जी।
जैसे राम जन्मभूमि को बाबरी मस्जिद कहते थे <laughs> है ना, उसमें भी विवाद चल रहा था, लेकिन जब सच्चाई सामने आई तो ये पता लगा कि ये राम जन्मभूमि ही है।
जी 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 जी।
इसी तरीके से गोस्वामी तुलसीदास जी जो रामचरितमानस लिखा है वो आपके एकदम गोंडा की भाषाएं ही अलग है, ये अवध प्रांत की भाषा है, तो हाँ ये माझा की भाषा है।
अवधि में। जी, अवधि।
जैसे उन्होंने गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा कि दुल्हन लई गे लक्ष्य निवासा, नृप समाज सब भय उदासा। ये दुल्हन दुल्हा का कहाँ का शब्द है? आपके यहाँ का शब्द है।
हाँ, हमारे यहाँ का ही।
हाँ, और तुलसीदास जी ने फिर लिखा तदपि कही गुरु बारह बारह और समुझ परी कछु मति अनुसारा। ये सब आपके यहाँ की गोंडा की भाषा है, अवध प्रांत की भाषा है। और जैसे गोंडा की ले लीजिए और बांदा की ले लीजिए, अगर आमने सामने एक बांदा का आदमी बैठा दीजिए, एक तरफ आप बैठ जाइए, देखिए भाषा में क्या अंतर है ना, भाषा शैली में अंतर मिलेगा।
हाँ, भाषा शैली में बहुत अंतर मिलेगा।
तो और, और दूसरी बात यह है कि जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी अगर जैसे थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि चलो तुलसीदास जी की तुलसीदास जी का जन्म वहां हुआ चित्रकूट में हुए, बांदा में हुआ, तो अगर जैसे बांदा में हुआ तो तुलसीदास जी फिर गोंडा कैसे आए?
बांदा में
उस समय गाड़ी मोटर यातायात का कोई साधन नहीं था। और तुलसीदास जी रामचरितमानस में फिर बांदा क्यों नहीं दर्शाया? कहीं अगर बांदा का उल्लेख एक चित्रकूट का तो आता है, वो भी राम के प्रसंग में आता है, लेकिन तुलसीदास जी के प्रसंग में नहीं आता है कि हम यहाँ को कथा सुने थे या रहे। लेकिन तुलसीदास जी कुछ दिन के लिए बांदा में निवास किया था, तो उनकी कर्मभूमि हो सकती है, लेकिन जन्मभूमि नहीं हो सकती है।
तो ये थे हमारे साथ यहाँ के संरक्षक जो तुलसीदास जी के, तुलसीदास गोस्वामी जी के गुरु, उनका जो आश्रम है यहाँ पर, उन्होंने सारी बातें बताई। हमने आपको आज ऑन स्क्रीन पहली बार वो रामचरितमानस की वो प्रतियां दिखाई हैं जो हस्तलिखित खुद तुलसीदास जी ने खुद अपने हाथ से लिखी थी। हालांकि अब वो धीरे-धीरे टूट कर बिखरती जा रही हैं, संरक्षित करने का प्रयास किया गया है। हमने वो कमंडल भी दिखाया जो खुद तुलसीदास जी के गुरु ने उनको दिया था और उनका गौमुखी वो शंख तुलसीदास जी का, वो भी हमने आपको दिखाया। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि प्रतियां यहाँ पर मौजूद हैं, शंख और कमंडल भी मौजूद हैं। समय पर डीएम आए, उन्होंने उनको यहाँ पर संरक्षित भी कराया, यहाँ पर उसका अच्छे से संरक्षित कराया गया। लेकिन कहीं ना कहीं अगर संग्रहालय में इसको सरकार खुद ध्यान देके संग्रहालय में इसको अच्छे तरीके से सुसज्जित करा के वहां इसको रखवाती है तो लोग या आने वाली पीढ़ियां भी इस ओरिजिनल प्रतिलिपि को जो वास्तविक लिखी है उनके द्वारा उसका दर्शन कर सकेगी।